दोस्तों जो ये strategy मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, अगर आप इस strategy को सही से फॉलो करने लग गए तो आप ये देखना कि आप मंथ एंड में कभी भी लॉस में नहीं जाने वाले हो। फाइनली आप प्रॉफिट में लेके निकलोगे और आप भी एक profitable ट्रेडर बन जाओगे। अगर आपके साथ में भी अभी तक यही हो रहा था, बहुत ज़्यादा लॉसेस कर दिए हैं, हर दिन लॉस ही ले रहे हो, ठीक है, बड़ा लॉस ले रहे हो, छोटा प्रॉफिट ले रहे हो, मार्केट से प्रॉफिट निकाल ही नहीं पा रहे हो, तो आज का जो वीडियो है ये आपकी लाइफ को चेंज करके रख देगा। इस वीडियो के अंदर में मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसे तरीका जिसका यूज करके फाइनली आप भी एक profitable ट्रेडर बन सकते हो। अगर आप इंट्राडे, option trading किसी में भी ट्रेड करते हो तो जो ये तरीका मैं बताने वाला हूँ, अगर आप इसको सही से फॉलो करोगे तो विद इन सेवन डेज में आपका जो रिजल्ट है वो आपको दिखना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और फाइनली आपका जब मंथ एंड होगा तो आप ये देखोगे कि आप हमेशा एक ग्रीन क्लोज करोगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे एक और नई लर्निंग वीडियो के अंदर। पिकस्टॉक्स फैमिली में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। चलिए दोस्तों इस वीडियो को हम शुरू करते हैं और समझते हैं कि कौन सा वो तरीका है जिसका फॉलो करके हम भी जो है एक profitable ट्रेडर बन सकते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले बता दूं कि ये हमारा फ्री वाला टेलीग्राम चैनल है। अगर आप अभी तक नहीं ज्वाइन हो तो इसके अंदर में ज्वाइन हो सकते हो, जिसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिख रहा होगा। इसमें आपको डेली का फ्री अपडेट मिल जाता है, साथ में जो भी लाइव मार्केट का एनालिसिस होता है वो भी मैं करके ट्रेडर्स के साथ में शेयर कर देता हूँ, जिससे हमारे ट्रेडर्स यहाँ पे एंट्री लेके अच्छा खासा प्रॉफिट बना लेते हैं, ठीक है। आज सुबह की यहाँ पे बात करूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमने लगभग एक सौ बीस पॉइंट को यहाँ पे डन किया था, ठीक है। तो 42,900 का हमारा पुट था जो कि हमने 350 पे लिया था और उसके बाद में आप देख सकते हो यहाँ पे जो मूवमेंट है वो यहाँ पे हमको मिला था, ठीक है। तो लगभग यहाँ पे हमने 120 पॉइंट को डन किया था, ठीक है। तो चलिए अभी के लिए हम लोग समझते हैं कि कौन सा वो तरीका है। अगर आप इसमें ज्वाइन होना चाहते हो तो यहाँ पे नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिख रहा होगा, ठीक है। तो मैं आपको बताता हूँ कि कौन सा वो तरीका है जिससे आप भी जो है फाइनली profitable ट्रेडर बन सकते हो, ठीक है। दोस्तों होता क्या है कि जब आप YouTube के ऊपर में, Google के ऊपर में सर्च करोगे कि strategy, कोई कोई भी strategy अगर आप सर्च करोगे तो YouTube के ऊपर में बहुत सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे, ठीक है। गूगल पे मिल जाएंगे, यूट्यूब पे मिल जाएंगे, बहुत सारी वीडियोस आपको मिल जाएंगे। लेकिन वहाँ पे जो चीज़ें आपको बताई जा रही है वो यही बताया जा रहा है कि आप कोई ऐसा तरीका सीख लो, ठीक है, कोई ऐसा इंडिकेटर सीख लो, कोई ऐसा तरीका सीख लो, ऐसा कोई कुछ भी आपको बताएंगे जो strategy सीखे हैं, ठीक है। लेकिन जो मेन चीज़ होती है ना मार्केट के अंदर में, मैं आपको एक मार्केट का सीक्रेट बताता हूँ, ये आपको कोई नहीं बताने वाला है। जो भी यूट्यूबर्स बैठे हैं वो ये बात नहीं करते हैं, ठीक है। जो नाइन्टी परसेंट चीज़ होती है, ठीक है, यानी नाइन्टी परसेंट ट्रेडर जो लॉस करता है ना, वो उसके पीछे का मैं आपको रीज़न बताता हूँ, ठीक है। मार्केट के अंदर में देखो होता क्या, मार्केट के अंदर में दो चीज़ होती है, ठीक है। एक होती है हमारी साइकोलॉजी, ठीक है, एक हमारी होती है साइकोलॉजी, और दूसरी जो चीज़ होती है ना वो हमारी होती है, जैसे कोई भी आपका strategy हो गया, price action हो गया, कुछ भी मान लो, उसको इंडिकेटर मान लो, तो वो चीज़ होती है, ठीक है। अब जो यहाँ पे साइकोलॉजी होती है ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, लेकिन इसके ऊपर में कोई बात नहीं करता, ठीक है। आपने बहुत सारी वीडियोज़ भी देखे होंगे, लेकिन यहाँ पर ये साइकोलॉजी के ऊपर में कोई बात नहीं करेगा, बात करेगा strategy के ऊपर में, ठीक है।
तो जो साइकोलॉजी होती है ना, ये हमारी होती है 80 परसेंट, ठीक है, 80 परसेंट। अभी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे ये 80 परसेंट होती है। और ये जो होता है ना हमारा प्राइस एक्शन हो गया, कुछ भी हो गया, ये सिर्फ 20 परसेंट ही काम करता है, ठीक है। आपको लगेगा कि ऐसे कैसे हो सकता है, तो बिल्कुल होता है दोस्तों, और यही होता है मार्केट के अंदर में। ये मार्केट का सबसे बड़ा सीक्रेट है, ठीक है। जो बहुत सारे ट्रेडर्स को नहीं पता है उनको आज मैं बता देता हूं कि मार्केट का सबसे बड़ा सीक्रेट यही होता है कि मार्केट के अंदर में 80 परसेंट से ज़्यादा हमारी साइकोलॉजी काम करती है और 20 परसेंट से, ठीक है, सिर्फ 20 परसेंट ही हमारा जो प्राइस एक्शन या बाकी के कुछ जो जो भी चीज़ें होती है, strategy हो गई, इंडिकेटर हो गया, कुछ भी मान लो मार्केट का, वो काम करता है, ठीक है। तो हम ऐसा कोई तरीका है जिससे हमारी साइकोलॉजी और एक ट्रेडिंग डिसिप्लिन में हम लोग काम करके फाइनली एक ट्रेडर जो है एक profitable ट्रेडर बन सके। देखिए दोस्तों, मार्केट के अंदर में ट्रेडर का एक नेचर होता है, ठीक है। मार्केट में ट्रेडर का एक नेचर होता है, वो क्या करता रहता है रेंडम। यहाँ पे कोई भी जब आप चार्ट देखोगे ना तो आपसे रहा नहीं जाएगा, ठीक है। जब ग्रीन कैंडल बनती है ना तो ट्रेडर क्या करता है, वो कॉल बाई करता है, ठीक है। अगर आप option trading करते हो या फिर वो रेड जैसे ही बनती है तो वो क्या करता है, पुट बाइंग की प्लानिंग करता है, ठीक है, या फिर कर ही लेता है। फिर आप देखते हो कि वही जो कैंडल है वो ऊपर जाके क्लोज हो गई। तो कहने का जो मतलब है वो मैं आपको यहाँ पे कुछ रूल्स मैंने लिखे हैं, अगर आप इन रूल्स को फॉलो कर लोगे तो यहाँ पे जो है आप फाइनली profitable ट्रेडर बन सकते हो। देखिए दोस्तों, मैं आपको strategy बहुत सारी बता चुका हूँ, लेकिन ये जो तरीका है ना वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, ठीक है। तो देखो वो तरीका कौन सा है जिससे आप एक profitable ट्रेडर बन सकते हो। strategy आपको बहुत सारे यूट्यूब चैनल के ऊपर मिल जाएगी, लेकिन ये तरीका आपको कहीं नहीं मिलने वाला है। सबसे पहले जो चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ वो हमारा होता है ट्रेड का डिसिप्लिन, ठीक है। ये क्या होता है ट्रेड डिसिप्लिन, इसके अंदर में बहुत सारी चीज़ें आती है, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें का मतलब ये होता है कि जब भी आप चार्टिंग करते हो ना, यानी कि चार्ट को देखते हो तो उसको हम लोग कैसे देखते हैं वो भी एक तरीका होता है, ठीक है। यानी आपको प्रो चार्टिंग करना आना चाहिए, ठीक है। प्रो चार्टिंग का मतलब ये होता है कि जब देखो एक नॉर्मल ट्रेड ट्रेडर जो होता है वो ट्रेड करता है। अब देखो मार्केट के अंदर में पैसा कौन बनाता है, आप भी चार्ट को देख रहे हो, मैं भी चार्ट को देख रहा हूँ, कोई और भी चार्ट को देख रहा होगा, यानी ऐसे ऐसे करके बहुत सारे ट्रेडर है जो कि अननोन है, लेकिन वो भी एक पर्टिकुलर टाइम पे उसी चार्ट को देख रहे हो जिसको आप देख रहे हो, ठीक है। यानी कहने का मतलब है कि एक ही चार्ट को सब लोग अलग अलग एंगल से देख रहे हैं, ठीक है। अब किसी को वहाँ पर कोई पैटर्न नजर आ रहा है, किसी को कुछ और नजर आ रहा है, किसी को कोई कैंडल स्टिक नजर आ रहा है, लेकिन कहने का मतलब ये है कि जब आपको ये पता चल चुका है कि आपका जो चार्टिंग है वो नेक्स्ट लेवल का है, आपका जो चार्टिंग है वो चार्ट रीडिंग आपका अच्छा हो चुका है, ठीक है। तो पहले इसके अंदर में जो चीज़ आती है वो हमारी होती है प्रो चार्टिंग, ठीक है। अब वैसे जो ट्रेड डिसिप्लिन का इसका यह जो एग्जैक्ट मतलब है वो मैं आपको समझाता हूँ। ट्रेड डिसिप्लिन का मतलब ये होता है कि मार्केट के अंदर में ट्रेडर क्या करते हैं, रेंडमली ट्रेड करते रहते हैं, ठीक है। या तो कोई न्यूज़ से ट्रेड करता है या फिर कोई किसी से भी ट्रेड करता है। तो उसमें होता क्या है कि उसमें कोई भी डिसिप्लिन नहीं रहते, ठीक है। किसी दिन चार ट्रेड कर लिए या फिर दस लोट में काम कर लिया, पंद्रह लोट में काम कर लिया, अगले दिन दो लोट में काम किया, एक लोट में काम किया, ठीक है। तो आपको ऐसा कभी भी नहीं करना है, ठीक है। सबसे पहले आपको ट्रेड डिसिप्लिन को फॉलो करना है, ठीक है। ये एक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रूल होता है जो कि 90 परसेंट ट्रेड जो लॉस करते हैं ना वो ट्रेड डिसिप्लिन उनका होता ही नहीं है। जो लोग ट्रेड डिसिप्लिन को फॉलो करते हैं वो हमेशा profitable ट्रेडर ही रहते हैं, हमेशा प्रॉफिट में ही रहते हैं, ठीक है। तो अब ये सवाल है कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमें कैसे profitable ट्रेडर बन सकते हैं। सबसे पहले आपको ट्रेड डिसिप्लिन में क्या करना होता है, ठीक है, जिससे आप भी एक profitable ट्रेडर बन सकते हो, ठीक है। मैं कोई आपको ज़्यादा ज्ञान नहीं देना चाहता हूँ, ठीक है, मैं आपको कोई वो ये नहीं बताना चाहता हूँ, कोई कन्फ्यूजन नहीं क्रिएट करना चाहता हूँ। सिर्फ और सिर्फ जो चीज़ें मैं आपको बताना चाहता हूँ एकदम क्लियर चीज़ें हैं। आप जो भी देखोगे आपको बिल्कुल वही चीज़ें चार्ट के ऊपर में मिलने वाली है, ठीक है। बाकी लोगों की तरह हम लोग ज्ञान नहीं देंगे, जो एग्जैक्ट पॉइंट टू पॉइंट बात है वही बात मैं आपको से करना चाहता हूँ, ठीक है। थोड़ा सा वीडियो लंबा हो सकता है क्योंकि मैं आपको सारा कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, इसलिए थोड़ा सा वीडियो लंबा हो सकता है, तो आप इस वीडियो को पूरा वॉच कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे सवाल ये है कि डिसिप्लिन को हम लोग फॉलो करें कैसे, ठीक है। एग्जैक्ट इसका मतलब क्या है, तो ट्रेड डिसिप्लिन का मतलब ये होता है कि जब भी आप मॉर्निंग में ट्रेड करो, ठीक है। अब होता क्या है, मॉर्निंग मॉर्निंग में जैसे ही मार्केट खुलता है तो बहुत सारे ट्रेडर क्या करते हैं, रेंडमली ट्रेड करते रहते हैं, ठीक है। कहीं पर कॉल बाई कर लिया, कहीं पर पुट बाई किया, ठीक है, हो गया तो ठीक है, नहीं हुआ तो उनका लॉस हो गया। अब यहाँ पर सवाल आता है कि क्या ट्रेड डिसिप्लिन को ऐसे फॉलो किया जाएगा? नहीं किया जाएगा, ठीक है, ऐसे बिल्कुल भी नहीं किया जाएगा। ट्रेड डिसिप्लिन का मतलब ये होता है कि आपको फिक्स करना पड़ेगा, ठीक है। कैसे फिक्स करेंगे, या आपको ये ट्रेड फिक्स कर लेना है कि मेरे को एक दिन में दो ट्रेड, ठीक है, दो ट्रेड लेना है, ठीक है। अब देखो चार्ट जब देखते हैं ना, वहाँ पे सवाल ये आता है कि वहाँ पे एंट्री और एग्जिट कैसे करें, ठीक है। ये दूसरा वाला जो पॉइंट मैंने लिख रखा है ना, उसी के साथ में ये वाला, ठीक है, इसमें मैंने ये चीज़ लिख रखी है कि बहुत सारे ट्रेडर क्या करते रहते हैं, कहीं भी रेंडम एंट्री, जैसा कि मैंने बताया है कि रेंडम एंट्री करते हैं, ठीक है। अब वो रेंडम एंट्री कर लेते हैं या फिर कई बार तो उनका प्रॉफिट हो जाता है, लेकिन उसी प्रॉफिट के चक्कर में वो क्या करते हैं, फिर से एंट्री करते हैं, अगेन जो क्या होता है, जो प्रॉफिट हुआ है वही मार्केट उनसे ले जाता है, ठीक है। तो ट्रेड डिसिप्लिन में हम लोग रखेंगे कि आप जो भी ट्रेड करोगे उसको आपको फिक्स कर लेना है। फॉर एग्जांपल आपको दो ट्रेड करना है और दो ट्रेड तब करना है जब आपको चार्ट बताएगा, ठीक है। ये क्या करना है, यहाँ पे प्रो चार्टिंग करनी है। अगर आपका चार्ट बोल रहा है, आपका सेटअप बता रहा है, ठीक है, आपका सेटअप अगर आपको बोल रहा है तभी आप ट्रेड करोगे, ठीक है। मार्केट में 10-10 ट्रेड नहीं करना है, ओवर ट्रेड नहीं करना है। कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे क्या नहीं करना है, ओवर ट्रेड नहीं करना है। ओवर ट्रेड जब नहीं करोगे तो आप फाइनली एक यहाँ पे एक ट्रेड डिसिप्लिन आपका अपने आप बिल्ड होने लग जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा टाइम लग सकता है क्योंकि आपने हो सकता है कि बहुत ज़्यादा लॉसेस किए हो मार्केट में, आप जो बहुत सारी गलतियां कर चुके हो, लेकिन अगर आप इन चारों रूलों को अच्छी तरीके से जब फॉलो कर लोगे तो आपका मंथ हेड देख लेना, आप हमेशा प्रॉफिट में रहने वाले हो, ठीक है। बड़े बड़े जो ट्रेडर्स होते हैं ना, वो इन्हीं चार पॉइंट्स को फॉलो करके एक जो है profitable ट्रेडर बनते हैं, ठीक है। तो पहले में हमारा जो ट्रेड डिसिप्लिन है उसमें आपका ट्रेड का डिसिप्लिन होना चाहिए, ठीक है। ट्रेड का डिसिप्लिन का मतलब ये होता है कि आपको रैंडम ट्रेड नहीं करना है। जब आपको चार्ट देखना अच्छी तरीके से आ जाए, चार्ट को एनालिसिस करना आ जाए, तभी आप उसमें ट्रेड करोगे और आपका एक ट्रेडिंग फिक्स होना चाहिए, ठीक है। यानी अगर आपका दो ट्रेड फिक्स है तो आप दो ही ट्रेड लोगे, अगर दोनों में ही प्रॉफिट नहीं हुआ है तो आप उस दिन ट्रेड नहीं करोगे, सेटअप को आप क्लोज कर दोगे, ठीक है। जिसमें भी आप ट्रेडिंग करते हो, मोबाइल हो या चाहे लैपटॉप, ठीक है, तो आप उस दिन ट्रेड नहीं करोगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप चीज़ आपको फॉलो करनी है ट्रेड डिसिप्लिन। सेकंड नंबर जो चीज़ मैंने लिख रखी है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। देखो ये चारों ही पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। चारों पॉइंटों को यहाँ पे मैंने लिख रखा है जो मैं आपको एक एक करके बताना चाह रहा हूँ, ठीक है।
दूसरा जो पॉइंट मैंने लिखा है यहाँ पे मैंने लिखा है एंट्री और एग्जिट का, ठीक है। अब जब भी देखो मार्केट में आप एंट्री करते हो ना तो वहाँ पे आपके पास में क्या होना चाहिए, एक लॉजिक होना चाहिए, ठीक है। लॉजिक का मतलब ये हो गया कि आप अगर यहाँ पे मान लेते हैं कि ये कोई हैमर कैंडल बना, ठीक है, ये हैमर कैंडल बना तो इस हैमर के पीछे आपको लॉजिक होना चाहिए, ठीक है। ये हैमर तो बीच में कहीं भी बन सकता है, लेकिन लॉजिक ये कहता है कि जब मार्केट डाउन ट्रेंड में होगा तो यहाँ पे हैमर बनेगा, ठीक है, फिर इसका हाई ब्रेक होगा, उसके बाद में यहाँ पे क्या होगा कि जैसे इसका हाई ब्रेक होगा तब यहाँ पे हम लोग एंट्री बनाएंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपका यहाँ पे लॉजिक होना चाहिए। अगर आप किसी भी सेटअप पे काम करते हो, जैसे कोई ट्रेंड लाइन का सेटअप हो गया तो आप ट्रेंड लाइन के सेटअप पे काम करते हो कि यहाँ पे कोई ट्रेंड लाइन आएगी तो मैं जैसे इसका ब्रेकआउट ब्रेकआउट होता है तो वहाँ पे मैं क्या करूँगा, इसके ऊपर मैं काम करूँगा, ठीक है। तो जो एंट्री और एग्जिट का पॉइंट होता है ना वो आप हमेशा फिक्स करके चलो, ठीक है। एंट्री और एग्जिट का पॉइंट आप हमेशा फिक्स करके चलो कि अगर आप यहाँ पे एंट्री कर रहे हो, ठीक है, तो आपका यहाँ पे एक एग्जिट पॉइंट हमेशा फिक्स होना चाहिए। मैं हमेशा बोलता हूँ कि जब आप एंट्री लेते हो ना उससे पहले ही आपका एग्जिट पॉइंट हमेशा डिसाइड होना चाहिए, ठीक है। आपका अगर एग्जिट पॉइंट डिसाइड होगा तो आप हमेशा ग्रीड नहीं करोगे। इसमें दो चीज़ें आती है हमारी कि देखो दो चीज़ कौन सी आती है, एक हमारी आती है ग्रीड, ठीक है, एक आपका ग्रीड और एक हमारा आता है एक हमारा आता है, ठीक है, फियर, ठीक है। इसके अंदर में एक आता है हमारा फियर, ठीक है। तो ग्रीड के अंदर में आप क्या होगा कि आपका ग्रीड नहीं होगा। जब आपका टारगेट सक्सेसफुली डन होगा उसके बाद में आपका क्या हो जाएगा, आप वहाँ से एग्जिट करोगे, फालतू में बैठे नहीं रहना है। अगर आपका हंड्रेड पॉइंट का टारगेट था, हंड्रेड पॉइंट मान लेते हैं डन हो गया, ठीक है, तो उसके बाद में आप वहाँ पर बैठे नहीं रहोगे। तो कहने का मतलब है जब भी आप एंट्री बनाओगे उससे पहले आपको लॉजिक देखना है। जो भी प्राइस एक्शन का यूज़ करते हो, किसी भी चीज़ यहाँ पर एंट्री करते हो तो उस चीज़ का आपको लॉजिक देखना है, ठीक है। पहली चीज़ हमारी हुई ट्रेड का डिसिप्लिन करना है, ट्रेड डिसिप्लिन से ही लेना है। उसके बाद में आपका देखना है कि आपका एंट्री और जो एग्जिट होता है उसके पीछे का लॉजिक, ठीक है। अगर आप वहाँ पे एग्जिट भी कर रहे हो तो वहाँ पे क्यों कर रहे हो, ठीक है। आपका टारगेट मिला है या फिर कोई आपने कुछ ऐसी चीज़ देखी है या फिर आपका एसएल हिट हुआ है, कुछ भी मान लेते हैं अगर आप ट्रेल कर रहे हो, कुछ भी हुआ है तो उसको आप यहाँ पर लिखोगे, ठीक है। उसके बाद में आपका क्या हो गया, तीसरा जो मैंने पॉइंट लिख रखा है वो है हमारा रिस्क पर डे, ठीक है। रिस्क पर डे का मतलब यहाँ पे क्या होता है, अब देखो ट्रेडर्स होता क्या है कि मार्केट के अंदर में ट्रेडर क्या करते हैं, मार्केट के अंदर में हो सकता है कि आपने भी यही गलती करी हो जिससे आपने बहुत बड़ा लॉस उठाया हो, ठीक है। इसमें होता क्या है कि रिस्क पर डे वो फिक्स नहीं करते हैं, ठीक है। बहुत सारे ट्रेडर की यही गलती होती है कि मार्केट में जब वो एक लाख से कैपिटल स्टार्ट करते हैं, ठीक है, वो अगर एक लाख से कैपिटल, एक लाख के कैपिटल से स्टार्ट करते हैं तो मार्केट में वो रिस्क फिक्स नहीं करते हैं। आपको हमेशा, ठीक है, आपको हमेशा क्या करना है, मार्केट से रिस्क जो होता है वो फिक्स करना होता है। रिस्क पर डे मैंने लिख रखा है, यानी एक दिन में आपको एक रिटर्न, ठीक है, जैसे आप रिटर्न फिक्स करते हो, देखो बहुत सारे ट्रेडर क्या करते हैं मार्केट में कैपिटल डबल या ट्रिपल के चक्कर में बैठे रहते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी ट्रेडर होते हैं जो कि पाँच से दस परसेंट लेके निकल जाते हैं, ठीक है। वैसे ही आपको क्या करना होता है, उसका पाँच से दस परसेंट, ठीक है। अगर आप यहाँ पे मान लेते हैं कि दस हज़ार रुपये लगा रहे हो, ठीक है, उसका फाइव परसेंट या फिर टेन परसेंट, जैसे भी आपको लगता है कि जितना रिस्क आप ले सकते हो, ठीक है। कहने का मतलब ये होता है कि आपकी जितनी रिस्क लेने की कैपेसिटी है आप उसी हिसाब से रिस्क लीजिए, फालतू का रिस्क मत लीजिए, ठीक है। फालतू के लो, जो लॉस लोगे उससे आप जो है फाइनली आपका जो कैपिटल होगा वो जाने लग जाएगा। जब कैपिटल जाने लग जाएगा तो फिर आप जो है कहीं उसको जुगाड़ करने में लग जाओगे। कहने का मतलब है कि फाइनली आप जो है लॉस में चले जाओगे। तो इसका जो रिजल्ट है वो यही निकलेगा, आप जो है कैपिटल आपका जीरो होने लग जाएगा। तो रिस्क जो पर डे है उसको हम कैसे फिक्स करेंगे, जैसे एग्जांपल के लिए मैं आपको बता देता हूँ कि दो हज़ार रुपये का आपका रिस्क है, ठीक है। ये आपका एक दिन का मैक्सिमम रिस्क है, आप दो हज़ार से ज़्यादा का रिस्क ले ही नहीं सकते हो। आप इससे ज़्यादा अगर रिस्क होता है तो अब आपका क्या होगा, अब आपका सेटअप आपने क्लोज कर दिया है, दो हज़ार से ज़्यादा नुकसान आप नहीं उठा सकते हो। लेकिन ये बहुत सारे ट्रेडर करते नहीं है। ये क्या करते हैं, ये दो हज़ार की जगह जब पहले तो पहले ट्रेड में क्या होता है पाँच हज़ार का प्रॉफिट होगा, दूसरे ट्रेड में क्या होगा, ऐसे लॉस करते करते मान लेते हैं कि दो हज़ार के लॉस पे पहुंचा, उसके बाद में क्या होगा यहाँ पे वो जब फाइनली जब मार्केट क्लोज होता है तीन बजे तो वहाँ पे देखते हैं पचास हज़ार, ठीक है, साठ हज़ार, तीस हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, ऐसे करके वो क्या कर लेते हैं, उनका कोई रिस्क कैपेसिटी फिक्स नहीं होती, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि आपका एक दिन में रिस्क फिक्स कर लो, ठीक है। ये जो चारों चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ ना इस वीडियो में, आप इन चारों चीज़ों को देख लेना, आप लाइव मार्केट में प्रैक्टिस करके देख लेना, आपको खुद पता चल जाएगा कि मैं कितना यहाँ पे क्या क्या चीज़ें आपको बताना चाह रहा हूँ और क्या इसका मतलब निकल रहा है, ठीक है। यहाँ पे जो चौथा मैंने पॉइंट लिखा है, यहाँ पे मैंने लिखा है एक्सेप्ट मार्केट, ठीक है। इसका क्या मतलब होता है, एक्सेप्ट मार्केट का ये मतलब होता है कि बहुत सारे ट्रेडर मार्केट में रिग्रेट करते हैं, ठीक है, वो एक्सेप्ट नहीं करते हैं। अगर आपको ना हज़ार रुपये का प्रॉफिट होगा ना, आप क्या करोगे, आप हज़ार रुपये का प्रॉफिट जो होगा ना आपको कम लगेगा, ठीक है, आपका आपको हज़ार रुपये का प्रॉफिट जो है ये कम लगेगा। लेकिन अगर आप आप दो हज़ार का लॉस हो गया ना तो आप क्या करोगे, उस लॉस को बैठे रहोगे, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि मार्केट में जितना मार्केट आपको दे रहा है ना, हमेशा ये चीज़ याद रखो कि मार्केट सुपीरियर है, ठीक है, मार्केट से ऊपर कोई नहीं है। जो आपको मार्केट दे रहा है ना वो मार्केट जो देना जानता है वो लेना भी जानता है, ठीक है। तो एक चीज़ आप हमेशा याद रखो, अगर आपको हज़ार मिले तो उस चीज़ को एक्सेप्ट करना सीखो। या फिर यहाँ पे कई बार क्या होता है, मार्केट जो है, ठीक है, लॉस देता है ना, तो उस लॉस को भी एक्सेप्ट करना सीखो, ठीक है। बहुत सारे ट्रेडर क्या करते हैं, सिर्फ उनको प्रॉफिट चाहिए होता है। मार्केट में कोई भी ऐसा बिजनेस नहीं है, मार्केट तो छोड़ो, कोई भी ऐसा बिजनेस नहीं है जहाँ पे हमेशा प्रॉफिट हो, ठीक है। कभी लॉस भी होता है, कभी प्रॉफिट भी होता है, लेकिन उस लॉस को हम कैसे मैनेज करते हैं, इसी को ही हम लोग ट्रेडिंग बोलते हैं, ठीक है। कैसे मैनेज करेंगे, ट्रेड डिसिप्लिन में, ठीक है। कैसे मैनेज करेंगे, ट्रेड डिसिप्लिन में, रिस्क पर डे, ठीक है, एंट्री एग्जिट का लॉजिक। ये जो चार चीज़ें मैंने बताई ना, अगर आप इन चारों चीज़ों को अच्छी तरीके से फॉलो करने लग जाओ और उसके बाद में आप विद इन सेवन डेज में आपका रिजल्ट देखो, आपको खुद पता चल जाएगा कि मैंने पिछले महीने में कितना लॉस किया और इस महीने में कितना लॉस किया, ठीक है। और जो नेक्स्ट मंथ आएगा उसमें मैं एक जो है profitable ट्रेडर बन रहा हूँ, ठीक है। ये आप लाइव देख लेना, लाइव प्रैक्टिस करके देख लेना, मैं ये सारी चीज़ें अभी भी बोल रहा हूँ, आप लाइव मार्केट में ये सारी चीज़ें देख लेना, ठीक है। तो ये चारों चीज़ें आपको नोट करके लिख लेनी है, कहीं भी आपकी डायरी में या फिर जिसमें भी आप जहाँ पे भी ट्रेड करते हो वहाँ पे ये चारों चीज़ें आपको देखनी है, ठीक है, कि मैंने आज ट्रेड डिसिप्लिन को फॉलो किया या फिर नहीं किया, ठीक है। अगर आपने नहीं किया तो उस पर भी क्रॉस लगाना है, क्यों नहीं किया, और उसके बाद में यहाँ पे किया है जो एंट्री और एग्जिट का लॉजिक, ठीक है, तो वो भी आपको देखना है कि यहाँ पे जो मैंने आज एंट्री बनाई है इस एंट्री के पीछे लॉजिक क्या था, या फिर जो मैंने एग्जिट किया है क्या इसमें मुझे टारगेट मिला है या फिर मैंने ट्रेल मेरा एसएल हिट हुआ, ठीक है। तो ये हमारा हो गया दूसरा पॉइंट। तीसरा जो पॉइंट मैंने बताया है रिस्क पर डे, यानी कि आपको रिस्क पर डे फिक्स कर लेना है। 2000 का रिस्क है तो 2000 का ही रिस्क लीजिए, फालतू में 2500 3000 का रिस्क ही मत लीजिए, ठीक है। मैं तो ये बोलता हूँ 2000 का है तो 2100 भी मत लीजिए, ठीक है। फिक्स 2000 है तो 2000 ही रखो। ये मैं एग्जांपल से बता रहा हूँ, आपका सबका अलग अलग हो सकता है, किसी का 2000 की जगह 500 भी हो सकता है, तो वो अपने अपने हिसाब से देख सकते हो, ठीक है। तो रिस्क पर डे फिक्स कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पे जो चौथा मैंने बताया है ये आपका एक्सेप्ट मार्केट, ठीक है। इसका कहने का मतलब ये होता है कि अगर मार्केट साइडवेज होता है या किसी कंडीशन में आपका एसएल भी हिट हो जाता है तो रिग्रेट नहीं करना है। या फिर आपको यहाँ पे जो मार्केट जो हज़ार रुपये देंगे ना, उसको ये नहीं सोचना है कि मेरे को सिर्फ हज़ार रुपये मिले, बाकी लोगों ने दस दस यहाँ पे दस दस हज़ार बनाए, पंद्रह हज़ार बनाए। पहली चीज़ लोगों के स्क्रीनशॉट देके कभी भी इंप्रेस मत हो, ठीक है। इंप्रेस मत हो किसी के भी स्क्रीनशॉट देके, उसमें कुछ नहीं रखा है, ठीक है। लोग लाखों बनाए, करोड़ों बनाए, उससे कोई मतलब नहीं है। आप कितना बना सकते हो और आप कैसे बना सकते हो कंसिस्टेंटली, वो मैटर करता है कि न कि आप दूसरों के स्क्रीन स्क्रीनशॉट देखो और यहाँ पे कंफ्यूज हो, ठीक है। तो ये चार चीज़ें थी जो मैंने एकदम जेन्युइन चीज़ें थी वो मैंने बता दी है। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए और इस रूल को आपको फॉलो करना है एक प्रॉपर डायरी में, सेटअप में, ट्रेड जर्नल में, जहाँ पे अभी आप ट्रेड करते हो वहाँ पे इन चीज़ों को लिख लेना है और उसके बाद में ये देखोगे कि आप फाइनली एक profitable ट्रेडर बन जाओगे, ठीक है, विद इन एक, ठीक है, एक मंथ में आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि आपका कैसा रिजल्ट आ रहा है, ठीक है। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो में। अब आपको यहाँ पे अभी के लिए हम लोग इतने रखते हैं और बाकी किसी नई वीडियो में रखेंगे, ठीक है।